सॉल्व करवा रहा हूँ MP assistant district public prosecution officer का पूरा paper. जी हाँ, आज मैं आपको सॉल्व करवाऊंगा paper और वो भी मैं आपको फुल डिटेल में करवाऊंगा और इसके लिए दो से तीन वीडियो भी बन सकती हैं। तो अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं इससे पहले आपके लिए mp civil जज का paper solve करवा चुका हूँ। मैं आपको mp civil जज का प्रीलिम्स का paper solve करवा चुका हूँ और मेंस का करवा चुका हूँ और मैं mppsc का paper भी सॉल्व करवा चुका हूँ। और adpo की आपके लिए फुल कोचिंग फ्री मिलेगी इस चैनल पर, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो शुरू करते हैं सबसे पहले। और adpo का paper है, जैसा कि आप देख रहे हैं mp adpo का paper है जो mppsc ने करवाया था। और मैंने सिलेबस की वीडियो भी बनाई है कि mppsc ने सिलेबस adpo का चेंज कर दिया है। और अगर आप सरकारी वकील बनना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और आप प्लीज़ बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे कि adpo की आपके पास पूरी वीडियो आए। और आप लाइक कर दीजिए और कमेंट में कर दीजिए, आप कुछ भी लिख दीजिए जिससे मुझे पता चल जाए कि आप वीडियो देख रहे हैं। तो शुरू करते हैं। तो adpo मतलब assistant district public prosecution officer, ये है फाइनल मॉडल answer key. तो सबसे पहला क्वेश्चन पूछा गया था कि कौन से संशोधन के द्वारा भारत के संविधान की उद्देशिका में पंथ निरपेक्ष तथा समाजवादी शब्दों को अंतःस्थापित किया गया। तो क्वेश्चन है, by which amendment the word secular and socialist were inserted in the preamble of the constitution of India. मतलब हमारी जो प्रस्तावना है उसमें पंथ निरपेक्ष और समाजवादी शब्द को किस अमेंडमेंट से जोड़ा गया। आपके ऑप्शन हैं चालीसवां amendment, twenty fourth amendment, forty second amendment और फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट। तो इसका राइट आंसर है फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट। और इस बार के adpo में आ सकता है कि फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट कब हुआ, तो, तो यह हुआ था 1976 में। और किसकी सिफारिश पर हुआ था, तो यह हुआ था स्वर्ण सिंह सरदार सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी की सिफारिश पर। तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि उच्चतम न्यायालय द्वारा किसी लोक पद पर किसी व्यक्ति की नियुक्ति निरस्त करने हेतु निम्न रिट जारी की जा सकती है। तो इंग्लिश में क्वेश्चन है कि the appropriate writ issued by the Supreme Court to quash the appointment of a person from a public office is. आपके ऑप्शन है उत्प्रेषण, परमादेश, प्रतिषेध, अधिकार परीक्षा। तो इसका राइट आंसर है कुओ वारंटो। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, जो कि mp adpo 2016 के एग्जाम में पूछा गया था। तो वो है कि भारत के उच्चतम न्यायालय की अधिकारिता बढ़ाई जा सकती है। The jurisdiction of the Supreme Court of the India may be enlarged by, मतलब जो सुप्रीम कोर्ट है उसकी अधिकारिता, मतलब उसके कोई कर्तव्य या कानून या उसके वो बढ़ा के किससे बढ़ाए जा सकते हैं। तो क्या राष्ट्रपति बढ़ा सकता है, क्या पार्लियामेंट रेसोल्यूशन के द्वारा बढ़ा सकती है, क्या पार्लियामेंट लॉ के द्वारा बना सकती है बढ़ा सकती है, या the president in consultance with the CJI of India, मतलब या फिर प्रेसिडेंट जो कि चीफ जस्टिस से सलाह कर कर बढ़ा सकता है। तो इसका राइट आंसर है the parliament by making law. और मैं आपको बता दूं mp adpo के 10 से 20 क्वेश्चन अगले adpo जो कि 2020 में हो सकता है, अक्टूबर नवंबर में होने की संभावना है या 2021 में हो तो आते ही हैं, 10 से 20 आने की संभावना है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की और नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्थ है, पूछा गया था कि ट्रांसजेंडर को मान्यता उच्चतम न्यायालय ने निम्नलिखित में से किस वाद में दिया। The Supreme Court recognised the transgender in which of the following cases. Option है M Nagaraj versus Union of India, Indian Legal Authority versus Union of India, Kesavananda Bharati versus State of Kerala या S R Bommai versus Union of India. तो इसका राइट आंसर है Indian Legal Authority versus Union of India. और आपको और दो केस बता दूं कि S R Bommai versus Union of India में कहा गया था कि secularism is the basic feature of the constitution. अगर आप पेन पेपर रखें तो प्लीज़ इसको नोट कर लीजिए, क्योंकि यह क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है और यह mp civil जज में पूछा गया था। और इस बार adpo में यह पूछ, यह केस पूछा जाएगा कि S R Bommai versus Union of India में क्या बताया गया था। और बता दूं कि Kesavananda Bharati versus State of Kerala यह केस बेसिक स्ट्रक्चर से रिलेटेड है और यह केस 1973 का है। और M Nagaraj versus Union of India 2007 का केस है। तो अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, और आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which of the following case relates to the doctrine of eclipse. यह काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और कई बार रिपीट हुआ है और हमेशा रिपीट होता रहेगा। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा वाद आच्छादन के सिद्धांत से संबंधित है। अगर आप mppsc, UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप यह को भी यह पेपर देखना होगा, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो इसका ऑप्शन है भीकाजी बनाम मध्य प्रदेश राज्य, केशव माधव मेनन बनाम बॉम्बे राज्य, भारत संघ बनाम नवीन जिंदल या सज्जन सिंह बनाम स्टेट ऑफ राजस्थान। तो आपका राइट आंसर है Bhikaji versus state of MP. जी हाँ, डॉक्ट्राइन ऑफ एक्लिप्स आया था Bhikaji versus state of MP में। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, जो है क्वेश्चन नंबर 6, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और यह कई बार एग्जामों में भी आया है कि अनुच्छेद 15 का खंड 5 किस संविधान संशोधन से जोड़ा गया था। Clause 5 of the article 15 was inserted in the constitution of India by. आपके ऑप्शन है first constitutional amendment act, seventh constitutional amendment act, seventeenth constitutional amendment act या नाइनटीन थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट। तो इसका राइट आंसर है नाइन्टी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट। उससे पहले बता दूं कि पहले संविधान संशोधन द्वारा नौवीं अनुसूची को जोड़ा गया था और यह भी सिविल जज में आया है और लॉ क्लर्क में भी आया है, दोनों में मैंने बताया है। तो आप प्ले लिस्ट में जाइए प्रीवियस ईयर के पेपर में और सिविल जज के पेपर देखिए और लॉ क्लर्क के पेपर देखिए, क्योंकि वो पेपर प्रीवियस ईयर के mp adpo 2020 में आ सकते हैं। और आप यह, आप यह सब वीडियो study16 चैनल पर फ्री देख सकते हैं। तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए।
तो अब बता दूं आपके लिए तिरानवे अमेंडमेंट द्वारा इसे जोड़ा गया था। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, जो है सातवें नंबर का क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से किस मामले में उच्चतम न्यायालय ने यह निर्णित किया कि उद्देशिका संविधान का भाग नहीं है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और यह कई बार आया है। In which of the following cases the Supreme Court held that the preamble is not a part of the constitution. और अब मैं आपको बार बार नहीं बताऊंगा कि यह सिविल जज में आया, क्योंकि आप वो प्रीवियस ईयर के पेपर देखिए और इन्हें देखिए, अगर सेम क्वेश्चन आपको मिलेंगे। तो आपके ऑप्शन है री बेरुबारी केस और Golaknath versus state of Punjab, Kesavananda Bharati versus state of Kerala या ऑल ऑफ करेक्ट। तो मैंने आपको Kesavananda Bharati versus state of Kerala इसमें समझा दिया है कि इसमें बेसिक स्ट्रक्चर बताया गया, तो ये भी ऑप्शन में है। और ऑप्शन में है Golaknath versus state of Punjab, वही केस है 1967 का और इसमें सुब्बा राव जस्टिस ने एक डिसीजन दिया था और इसका राइट आंसर है लेकिन री बेरुबारी केस। जी हाँ, री बेरुबारी केस में कहा गया था कि preamble is not a part of the constitution. लेकिन आपको एक बात बता दूं, अभी क्वेश्चन आए तो क्या संविधान, क्या प्रस्तावना संविधान का पार्ट है, तो मैं आपसे पूछ रहा हूँ, तो जी हाँ, इसका राइट आंसर है preamble is a part of the constitution. और preamble is a part of a constitution यह बताया गया था केशवानंद भारती केस में, इसीलिए वो उन्होंने ऑप्शन में रखा। और study16 पर आपको पढ़ाई ऊपर ऊपर नहीं करवाई जाती है, study16 पर आपको पढ़ाई डिटेल में करवाई जाती है, क्योंकि study16 चैनल पर कुछ ही बच्चे देखते हैं और जो भी देखते हैं वो स्पेशल बच्चे होते हैं। आप एक स्पेशल हो कि आप इस चैनल पर आए हैं और स्पेशल बच्चों के लिए ज्ञान देने के लिए study16 है, स्पेशल नॉलेज के लिए। बच्चा स्पेशल हो या नहीं, उसे नॉलेज हमेशा स्पेशल दिया जाता है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की कि वो है जिसे प्रत्यक्ष रूप से नहीं किया जा सकता उसे अप्रत्यक्ष रूप से भी नहीं किया जा सकता, यह वक्तव्य किस सिद्धांत से संबंधित है? Which can not be done directly can not be done indirectly, this statement is related to which of the following doctrine. उससे पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि अगर आप कोई और वीडियो देखते तो यही पेपर वो आपको जल्दी जल्दी में ऊपर से सॉल्व करवा देते, लेकिन मैं आपको डिटेल में समझा रहा हूं कि क्वेश्चन क्यों आया है। आप लोग बस पढ़ते हैं कि यह क्वेश्चन आया, आप लोग यह सोचिए कि क्यों क्वेश्चन आया। जिस दिन आप ये समझने लगेंगे कि क्वेश्चन क्यों आया है, उस दिन आप भविष्यवाणी करेंगे कि यह क्वेश्चन नहीं, यह क्वेश्चन आएगा। अभी आप सोच रहे होंगे कि सर कह, कह रहे हैं कि यह क्वेश्चन आएगा, लेकिन मैं आपको दावे के साथ कह रहा हूँ, आप पूरी वीडियो देखिए और उसके बाद आपका नॉलेज कितना हाई होगा यह आप खुद मुझे बताएंगे कमेंट बॉक्स में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which can not be done indirect, done directly can not be done indirectly, this statement is related to which of the following doctrine. तो आपके ऑप्शन है the colourable legislation, the pith and substance, the harmonious construction और द डॉक्ट्राइन ऑफ इक्लिप्स। तो इसका राइट आंसर है द कलरेबल लेजिस्लेशन, छद्म विधान का सिद्धांत इससे रिलेटेड है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों की संकल्पना किस देश से ली गई। और यह क्वेश्चन मैं अपनी प्लेलिस्ट में एमपी मैंने कॉन्स्टिट्यूशन की सीरीज करवाई है, उसमें भी आप देख सकते हैं। The concept of fundamental duties is derived of Indian constitution from the constitution of, मतलब आपको पता है कि पार्ट फोर ए में फंडामेंटल ड्यूटी जोड़ी गई थी। फंडामेंटल ड्यूटी मतलब होता है हमारे कर्तव्य।
और मूल कर्तव्य जोड़े गए थे हमारे जो इक्यावन ए में, और यह जोड़े गए थे बयालीसवें संशोधन द्वारा उन्नीस सौ छिहत्तर में, और यह भी डॉक्टर सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी की सिफारिश पर, रिकमेंडेशन पर जोड़े गए। और यह भी क्वेश्चन आ जाता तो मैं डिटेल में पढ़ा दूँ आपको कि फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1976 उसी द्वारा, और किस देश से लिए गए? आपके ऑप्शन है यूएसएसआर, यूएसए, आयरलैंड और जर्मनी। राइट आंसर है यूएसएसआर। यूएसएसआर को ही अभी रसिया बोला जाता है, पहले इसे बोला जाता था USSR, Union Soviet Socialist Republic. अब इसका भी मैं कारण डिटेल में बताऊंगा, क्योंकि 1993 में यह टूट गया और रसिया एक अलग देश बन गया और पांच देश और टूटे थे। उससे पहले बता दूं कि यूएसए से क्या जोड़ा गया, यूएसए से हमने भारत के संविधान में क्या जोड़ा है, यह क्वेश्चन इस बार आएगा। पिछली बार यूएसएसआर आया तो इस बार यूएसए आएगा। यूएसए से क्या जोड़ा गया? यूएसए से जोड़े गए हैं फंडामेंटल राइट। जी हाँ, हमारे फंडामेंटल राइट मौलिक अधिकार। और यह B L L B entrance paper में आया था डॉक्टर हरि सिंह गौर यूनिवर्सिटी 2018 कि किस पार्ट में फंडामेंटल राइट्स हैं, तो पार्ट थर्ड में डिफाइंड है। और आयरलैंड से क्या जोड़ा गया तो डीपीएसपी, जिन्हें हम इंग्लिश में कहते हैं directive principle of state policy, मतलब राज्य के नीति निर्देशक तत्व, और यह है पार्ट फोर में। और जर्मनी से क्या जोड़ा गया है, तो जर्मनी को हम बेमर कॉन्स्टिट्यूशन भी बोलते हैं, और इससे आपात उपबंध जोड़े गए हैं। अब बात करते हैं next question. Next question delete कर दिया गया है तो इसे देखने की जरूरत नहीं है। अब बात करते हैं ग्यारहवें नंबर के क्वेश्चन की कि निम्नलिखित में से कौन अपना पद भारत के राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत धारण करता है। Who among the following holds office during the pleasure of the President of India? आपके ऑप्शन है election commissioner of India, governor of state, जजेस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट और स्पीकर ऑफ द लोकसभा। तो इसका राइट आंसर है गवर्नर ऑफ द स्टेट्स, राज्यों के राज्यपाल। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि भारत के संविधान के अनुच्छेद 217 संबंधित है। Article 217 of the constitution of the India relate to. Direct direct article भी पूछ लेते हैं कि इस आर्टिकल में क्या है, आर्टिकल 123 में क्या है या 213 में क्या है। तो ऐसा नहीं है कि कोई भी आर्टिकल आएगा, 395 आर्टिकल हैं, उसमें से कुछ विशेष आर्टिकल रहते हैं वो पूछे जाते हैं। तो मैं आपको लिए एक स्पेशल सीरीज बताऊंगा कि कौन से आर्टिकल आपके लिए पढ़ने चाहिए, adpo के लिए कौन से पढ़ने चाहिए या यूपीएससी में कौन से आर्टिकल पूछे जाते हैं। मैंने मैंने की मैं आपको बताऊँगा, तो प्लीज़ आप पूरा देखिए। तो 217 आर्टिकल के आपके ऑप्शन है कि ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर से है तो नहीं है, ऑर्डिनेंस तो 213 में है और 123 में है। इलेक्शन कमीशन ये भी नहीं है। अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस of the high court है, राइट आंसर है। High court to be the court of record, उच्च न्यायालय अभिलेख न्यायालय के रूप में, तो ये भी नहीं। तो राइट आंसर है उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों की नियुक्ति से रिलेटेड है आर्टिकल 217। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त नहीं है। Who among the following is not appointed by the President of India? आपके ऑप्शन है भारत का महान्यायवादी, राज्य के महाधिवक्ता, संघ लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष या उच्च न्यायालय का न्यायाधीश। Who among the following is not appointed by the President of India? तो इसका राइट आंसर है एडवोकेट जनरल ऑफ स्टेट।
अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है bill is money bill or not who decide. और यह क्वेश्चन तो कई बार आ चुका है। जी हाँ, यूपीएससी जिसे आईएएस आईपीएस लेवल का एग्जाम कहते हैं उसमें भी आ चुका है कि कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय कौन करता है। अगर आप adpo की तैयारी कर रहे हैं तो आप इस क्वेश्चन को कई बार देख चुके होंगे। तो आपके ऑप्शन है राष्ट्रपति, लोकसभा अध्यक्ष, प्रधानमंत्री और वित्त मंत्री। ये bill is money bill or not who decide. तो स्पीकर होता है जो लोकसभा का, वो डिसाइड करता है कि बिल मनी बिल है कि नहीं। और आप बताइए कि मनी बिल कितने दिन के अंदर राज्यसभा को वापस करना होता है। तो मैं आपको बता दूं 14 दिन के अंदर वापस करना होता है, वरना वो अपने आप ही पास मान लिया जाता है। और एक बात और बता दूं कि स्पीकर होता है वो लोकसभा का होता है, लोकसभा का होता है, और चेयरमैन होता है वो राज्यसभा का होता है। और राज्यसभा का जो चेयरमैन होता है वो उपराष्ट्रपति भी होता है। मतलब क्वेश्चन आए कि राज्यसभा का चेयरमैन कौन होता है, तो वो वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ही होगा हमेशा चेयरमैन। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, वो है 15 नंबर का क्वेश्चन कि भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति से संबंधित है। Which article of the Constitution of India relate to the appointment of the member of the Public Service Commission? तो आपके ऑप्शन है 315, 316, 317 या 318। तो राइट आंसर है 316, मतलब 316। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, और नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी बार आ चुका है कि article 301 of the constitution is related to, संविधान का अनुच्छेद 301 संबंधित है। ऑप्शन है संपत्ति के अधिकार से, नागरिक सेवकों के अधिकार से, धन विधेयक से या अंतर्राज्यीय व्यापार की स्वतंत्रता से। तो इसका राइट आंसर है फ्रीडम ऑफ इंटरस्टेट ट्रेड, मतलब अंतर्राज्यीय व्यापार की स्वतंत्रता से। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर अंतर्राज्यीय परिषद का गठन होता है। Inter state council is established under which of the following article. Option है ऑप्शन 254, ऑप्शन 260, ऑप्शन 263 या ऑप्शन 267। तो राइट आंसर है ऑप्शन 263, मतलब ऑप्शन सी 263 अनुच्छेद इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है कि लता सिंह बनाम उत्तर प्रदेश राज्य का वाद संबंधित है। The case Lata Singh versus state of UP related to which of the following case. आपके ऑप्शन है विदेश जाने के अधिकार से, शिक्षा के अधिकार से, आश्रय के अधिकार से या विवाह के अधिकार से। ऑप्शन है right to go abroad, right to education, right to shelter और राइट टू मैरिज। तो राइट आंसर है राइट टू मैरिज। जी हाँ, लता सिंह बनाम उत्तर प्रदेश राज्य का वाद विवाह के अधिकार से संबंधित है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है संविदा अधिनियम के अधीन कालातीत ऋण देने का वचन है। A promise to pay time barred debt under the Contract Act है। कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का क्वेश्चन पूछ लिया है। कॉन्ट्रैक्ट एक्ट किस ईयर इन्फोर्सिबल हुआ था, तो 1872 का कॉन्ट्रैक्ट एक्ट हमारे भारत में अभी चल रहा है। तो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट की मैं स्पेशल वीडियो बनाऊंगा फुल सीरीज adpo के लिए, फुल कॉन्ट्रैक्ट एक्ट करवाऊंगा सॉल्व mpciviljudge के लिए। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। तो आपके ऑप्शन है नॉट इन्फोर्सिएबल और enforceable at the discretion of debtor, enforceable और none of these is correct. तो संविदा अधिनियम के अधीन कालातीत ऋण देने का वचन परिवर्तनीय है, यह इन्फोर्सिएबल है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है काउंटर ऑफर इज प्रति प्रस्ताव क्या है। अगर आप कॉन्ट्रैक्ट एक्ट पढ़ रहे हैं तो आप ज़्यादातर इंग्लिश में पढ़ने की कोशिश करें, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट एक्ट आप हिंदी में भूल सकते हैं। अगर आप हिंदी मीडियम के विद्यार्थी हैं तो आप थोड़ी थोड़ी इंग्लिश भी देखिए। ये काउंटर ऑफर है या इन्विटेशन टू एन ऑफर है, एक्सेप्टेंस टू एन ऑफर है, रिजेक्शन ऑफ द ऑफर है या कंडीशनल एक्सेप्टेंस है। तो इसका राइट आंसर है rejection of the offer. Next question है कि an agreement with a minor is void, hence आवश्यक के साथ की गई संविदा शून्य होती है अतः। अब ऑप्शन है minor is never allowed to enforce such agreement, option number B है minor is allowed to enforce such agreement when other party makes no objection, option number C है minor is always allowed to enforce such agreement, option number D है none of these is correct. तो राइट आंसर है option number A, minor is never allowed to enforce such agreement. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन 22 नंबर का है कि इन एग्रीमेंट बाय फ्रॉड is, कपट से किया गया करार क्या होता है, शून्य होता है, शून्य करणीय होता है, अवैध होता है या अनैतिक होता है, हमें बताना है। तो an agreement by fraud is void, voidable, illegal और इमोरल। और मैंने आप मैं आपको बता दूं कि वॉइड अलग होता है, वॉइडेबल अलग होता है, इलीगल अलग होता है, इमोरल अलग होता है। तो इसका राइट आंसर है वॉइडेबल, मतलब शून्य करनी। इससे पहले मैं आपको बता दूं कि मैं आपको M P A D P O, M P A D P O के paper solve करवा रहा हूं। यह paper आपके लिए ऐसा कोई भी नहीं अभी तक सॉल्व करवा पाया है। अब अगर कोई कॉपी करके करवा दे तो बहुत अलग है। तो उससे पहले मैं आपको बता दूं कि आप बेल आइकन को दबा दीजिए। और एक और बात मैं बता दूं, mp adpo का जो एग्जाम होगा 2020 के लास्ट में होने की संभावना है, 2021 में होगा। तो आप यह paper solve कर कर जरूर जाइएगा, क्योंकि इन paper से काफ़ी कुछ आता है। और आपको एक बात बता दूं कि आपको इस चैनल पर फुल डिटेल मिलेगी, mp adpo के फुल एक्ट मिलेंगे, तो आप प्लीज़ इस चैनल पर बने रहिए। तो शुरू करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि कोई व्यक्ति यह मानते हुए कि यह वक्तव्य सही है गलत वक्तव्य देता है वह संविदा के अन्य पक्षकार को भ्रमित नहीं करना चाहता है तो इसे कहा जाता है। तो आप ध्यान से समझिए, अकेले आपके आपको क्वेश्चन और आंसर नहीं समझना है, आपको कुछ समझना है फैक्ट। अगर आप इस इस चैनल पर आए हैं, आप अगर दो शब्द भी सीख कर जाएंगे तो मुझे काफ़ी खुशी होगी। तो क्वेश्चन है, when a person making a false statement believing, believing it to be true and does not intend to mislead the other party to the contract, it is known as। तो ऑप्शन है मिस्टेक, फ्रॉड, मिसरिप्रेजेंटेशन, अनड्यू इन्फ्लुएंस, मतलब गलती, कपट, मिथ्या व्यपदेशन या अनुचित प्रभाव। तो इसका राइट आंसर है मिसरिप्रेजेंटेशन। मैं आपसे कोई भी पैसे नहीं मांग रहा हूँ, आप बस कमेंट करें चैनल पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रपीड़न को भारतीय संविदा अधिनियम की निम्नलिखित किस धारा में उपबंधित किया गया है? Coercion is provided under which the following section of the Indian Contract Act. तो मैं आपको डिटेल में बताऊंगा कॉन्ट्रैक्ट एक्ट, तो अभी सुनिए। ऑप्शन नंबर 14 है, 15 है, 16 है, 17। तो राइट आंसर है कोर्सियन किस सेक्शन में बताएगा तो 15। और क्वेश्चन यह भी आ सकता है फ्रॉड किस सेक्शन में बताएगा, 17 सेक्शन है शायद, लेकिन आप चेक कर लीजिए। तो आप लोग अगर कमेंट करेंगे तो मेरा आत्मविश्वास बढ़ेगा और मैं नेक्स्ट वीडियो में और भी बताऊंगा अच्छे से आपके लिए एक्ट डालूंगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय संविदा अधिनियम के अधीन प्रस्ताव की स्वीकृति होनी चाहिए।
Under Indian Contract Act acceptance of a proposal must be, तो कंडीशनल और unconditional, conditional but not absolute, unconditional and absolute और अनकंडीशनल एंड नॉट एब्सोल्यूट। तो इसका राइट आंसर है अनकंडीशनल एंड एब्सोल्यूट। तो ये तो हो गया 25 क्वेश्चन। अब बात करते हैं 26वें क्वेश्चन की। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय संविदा अधिनियम के अधीन शून्यकरणीय संविदा को परिभाषित किया गया है। मैंने आपको भी बताया था इस प्रकार के क्वेश्चन सेक्शन बारे पूछ लिए जाते हैं। तो अब देखते हैं कि voidable contract has been defined under which of the following section of the Indian Contract Act. Option number 1, 2E, 2H, 2I या 2G। तो राइट आंसर है 2I, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। और आपको बता दूं कॉन्ट्रैक्ट एक्ट हमारे भारत में 1872 का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि there may be contract without consideration if, बिना प्रतिफल के भी संविदा हो सकती है यदि करार लिखित एवं पंजीकृत हो, करार के पक्षकार निकट संबंधी हो, करार प्राकृतिक प्रेम तथा स्नेह से किया गया हो, या सभी विकल्प सही हैं। ऑप्शन है agreement is in writing and registered, parties to the agreement are in a near relationship, agreement is made due to natural love and affection और ऑल आर द करेक्ट। तो राइट आंसर है ऑल आर द करेक्ट। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। यह क्वेश्चन तो इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का V V I M P question है, इसे मैं 5 स्टार दूंगा। क्वेश्चन है Mohori Bibi versus Dharamdas Ghosh case is related to, और यह क्वेश्चन कई बार आया है। तो आपके ऑप्शन है effects of minors agreement, effect of agreement by fraud, effect of agreement without consideration और none of these is correct. Option है आवश्यक के करार के प्रभाव में से, कपट की दशा में किए गए प्रभाव से, बिना प्रतिफल वाले करार के प्रभाव से, इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर है इफेक्ट ऑफ माइनर्स एग्रीमेंट। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। इससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप mp civil जज की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप हमारी प्लेलिस्ट पर जाइए चैनल की और वीडियो देख सकते हैं। और अगर आप कॉन्स्टिट्यूशन की वीडियो मिल जाएंगी, रीजनिंग की वीडियो भी मिल जाएंगी अगर आप क्लैट की तैयारी कर रहे हैं तो। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following pairs does not match, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है। तो पहला है नोवेशन ऑफ कॉन्ट्रैक्ट सेक्शन 62, agreement and restraint of legal proceeding section 29, tender of performance section 38, unlawful object and consideration section 23। संविदा का नवीन धारा 62, विधिक कार्रवाई में अवरोध के करार धारा 29, संविदा पालन के धारा 38 और विधि विरुद्ध उद्देश्य तथा प्रतिफल धारा 23। राइट आंसर है टेंडर ऑफ परफॉर्मेंस सेक्शन 38। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय संविदा अधिनियम 1872 का विस्तार कहाँ पर। मैंने बताया था अभी इंडियन कॉन्ट्रैक्ट कब का चल रहा है, तो 1872 का उन्होंने लेकिन उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लिया है कि 1800 संपूर्ण भारत पर लागू है, जम्मू कश्मीर राज्य के सिवाय संपूर्ण भारत पर है, जम्मू कश्मीर नागालैंड और सिक्किम राज्य के सिवाय संपूर्ण भारत पर है, इनमें से कोई नहीं। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अभी 2020 चल रहा है और आर्टिकल 317 हट गया है, लेकिन यह जब paper आया था जब आर्टिकल 370 थी था और यह paper 2016 का है। तो अगर मैंने आपको कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करवाए हैं तो यह उस टाइम की आंसर शीट के हिसाब से करवाए हैं।
तो क्वेश्चन है the Indian Contract Act 1872 extend to, तो इसका ऑप्शन है whole of India, whole of India except state of Jammu Kashmir, whole of India except state of Jammu Kashmir, Nagaland and Sikkim, none of these is correct. तो इसका राइट आंसर है the whole of India except the state Jammu Kashmir. Jammu Kashmir राज्य के सिवाय संपूर्ण भारत पर लागू है। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि आर्टिकल 370 हट गया है, अब भी यह क्वेश्चन जरूर आएगा। उसका राइट आंसर रहेगा संपूर्ण भारत पर लागू हुआ। इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट हमारे यहाँ अठारह सौ बहत्तर का चलता है, स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट 1963 का चलता है, 1961 है शायद, आप चेक कर लीजिए, 1963 का लिमिटेशन एक्ट चलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सम्मति स्वतंत्र तब कही जाती है जब वह निम्नलिखित से नकारित हो। Consent is said to be free when it is not cased by, option है coercion, undue influence, fraud, all are correct. Right answer है ऑल आर करेक्ट. तो consent is said to free when it is not, मतलब कंसेंट फ्री होगी अगर आपके कोर्सियन नहीं है, अनड्यू इन्फ्लुएंस नहीं है, फ्रॉड नहीं है, ये तीन चीज़ें नहीं है तो आपकी कंसेंट फ्री मानी जाएगी। तो आपको बता दूं कि इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट से बहुत सारे क्वेश्चन adpo में आ रहे हैं, अभी तक 10-15 आ चुके हैं। तो मैं आपको बता दूं कि आपको कॉन्ट्रैक्ट एक्ट पूरा पढ़ना चाहिए, मैं डिटेल से पढ़ाऊंगा ऑब्जेक्ट। अगर आप खुद से पढ़ेंगे तो आपके लिए प्रॉब्लम होगी, मैं आपके previous year paper भी पढ़ाऊंगा। तो क्वेश्चन है, जहां संविदा में संविदा भंग होने पर शास्ति के रूप में शासी राशि का प्रावधान है तो पीड़ित पक्ष पर क्षतिपूर्ति के रूप में हकदार होता है। Where a contract contain a stipulation by way of penalty on a breach of a contract, the aggrieved party is entitled for compensation. Option है stipulated amount of actual loss is proved, stipulated amount even actual loss is not proved, reasonable amount but not more than stipulated amount, और reasonable amount even more than that of stipulated amount of loss is proved. मतलब यदि वास्तविक हानि सिद्ध हो जाती है तो तय की गई धनराशि, तो इसका राइट आंसर है युक्तियुक्त राशि परंतु तय की गई राशि से अधिक नहीं, मतलब reasonable amount but not more than stipulated amount. अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो है 33 क्वेश्चन की, किसी संविदा के अधीन अक्षम्य कसर से संबंधित अभिभाग उठाया जा सकता है। Under a contract plea of undue influence may be raised. Option है by beneficiary, by third party, by stranger और only by the party whose consent was showcased. मतलब हित-, हिताधिकारी द्वारा, तृतीय पक्षकार द्वारा, किसी अजनबी द्वारा या केवल उस पक्षकार द्वारा जिसकी सहमति ऐसी कारित की गई हो। राइट आंसर है only by the party whose consent was showcased, केवल उस पक्षकार द्वारा जिसकी सहमति ऐसी कारित की है। उससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपको यह वीडियो की थोड़ी वीडियो क्वालिटी देखने में प्रॉब्लम हो तो आप इसको 360p में देखिए, क्योंकि 144p में यह वीडियो अच्छी नहीं दिखती है। तो मैं कोशिश करूंगा अगली बार से कि वीडियो अच्छी आए। अभी आप चैनल पर सब्सक्राइबर कम है, जब बढ़ जाएंगे तो मैं और अच्छे से वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। भारतीय विधि में किसी संविदा के अंतर्गत प्रतिफल होना चाहिए। अंडर इंडियन लॉ कंसिडरेशन में भी ऑप्शन है adequate, equivalent, promise, something having same value in eyes of law और ऑल आर करेक्ट. तो राइट आंसर है something having some value in eyes of law, विधि की दृष्टि से कुछ मूल्य रखने वाली कोई चीज़। तो लास्ट क्वेश्चन और मैं सॉल्व करवा रहा हूँ, इसके बाद क्वेश्चन मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि संपत्ति अंतरण अधिनियम अठारह सौ बयासी कब लागू होगा। ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी अठारह सौ बयासी केम इनटू फोर्स, मैंने आपको बताया था, कॉन्ट्रैक्ट पूछ लिया था, इस बार उन्होंने पूछा है टीपीए, ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी अठारह सौ बयासी कब लागू हुआ, तो यह लागू हुआ एक जुलाई अठारह सौ बयासी को। तो इस वीडियो में मैंने आपको twenty five, sorry, thirty five question करवाए। नेक्स्ट वीडियो में आपको और क्वेश्चन सॉल्व करवाऊंगा, क्योंकि यह वीडियो बड़ी बन रही है। तो उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट कर दीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो आपको जब भी मिलेगी जब आप सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाएंगे, जब यूट्यूब आपको वीडियो भेजेगा। उससे पहले मैं आपको एक बात और बता दूं कि आप कमेंट कर दीजिए कि आपको और वीडियो चाहिए है या नहीं है पेपर की, क्योंकि अगर आप लोगों का अच्छा वो नहीं आएगा तो मैं आगे वीडियो नहीं बना पाऊँगा, क्योंकि वीडियो के लिए मुझे कोई आत्मविश्वास या वो चाहिए होता है कि आप लोग वीडियो देख रहे हैं कि नहीं। तो धन्यवाद।